लोकसभा में राहुल गांधी के हिंदुओं के ऊपर दिए गए बयान के बाद राजनीति सरगर्मी तेज हो गई है। भाजपा सरकार लगातार राहुल गांधी पर हमला कर रही है कि उन्होंने हिंदू धर्म का अपमान किया है। UTTAR PRADEsh सरकार में मंत्री हैं दिनेश प्रताप सिंह, हमारे साथ मौजूद हैं। दिनेश जी, राहुल गांधी ने एक बड़ा हमला किया, हिंदुओं को लेकर कहा कि ये सिर्फ हिंसा फैलाते हैं, नफरत नफरत नफरत, क्या कहेंगे इस पे आप?
आपने अपने सवाल में कहा कि भारतीय जनता पार्टी हमला कर रही है लगातार। हमला करने की प्रवृत्ति न तो भारतीय जनता पार्टी में, न भारतीय जनता पार्टी के कार्यकर्ताओं में, न नेतृत्व में है। जो लोग हमला कर रहे हैं निन्यानबे के चक्कर में फंस करके असफलता के कारण ह्यूमिलेट हुए हैं और वो अनावश्यक रूप से भारतीय जनता पार्टी और नेतृत्व पर आरोप लगा रहे हैं। मैं नहीं समझता कि जो राहुल जी ने वक्तव्य दिया है, हो सकता है देश के लोग उसको पूरी तरह से ना परिचित हो। रायबरेली का होने के नाते रायबरेली अमेठी दोनों क्षेत्रों से मैं सदस्य विधान परिषद हूँ। मैं उनके और उनके कुल परिवार को भली भांति जानता हूँ। रायबरेली में अगर कभी दुर्गा पूजा का निमंत्रण उनको भेजिए तो कभी नहीं आएंगे, लेकिन किन्हीं और धर्मों की अगर उनको निमंत्रण मिल जाए तो टोपी पहन के पाँच मिनट में खड़े हो जाते हैं। तो उनके खून में हिंदुओं के विरुद्ध भाव हैं। मैं समझता हूं ईश्वर सद्बुद्धि दे कि यह राष्ट्र हिंदुस्तान कहलाता है। हमारे यहाँ हिंदी, हिंदू, हिंदुस्तान का महत्व है और इसके खिलाफ बोल करके, इसका अपमान करके, इसका नुकसान करके मैं नहीं समझता कोई आदमी राजनीति कर पाएगा।
कल तो भोलेनाथ की उन्होंने, आपने देखा, शिव भगवान की तस्वीर ली थी और कहा कि जब मैं भोलेनाथ की तस्वीर दिखाता हूं तो कैमरा मेरे ऊपर से हटा दिया जाता है। तो इसको आप किस तरीके से देख रहे हैं? सदन के अंदर कभी हिंदू का ये नाम लेना, भोलेनाथ की तस्वीर को लाना, आपको लगता है ध्यान भटकाना चाहते हैं कुछ ऐसा?
आप स्वयं साक्षी हो, आप UTTAR PRADEsh की विधानसभा में आप अपनी दीर्घा में बैठते हो। अगर लोकसभा का कैमरा हट जाए तो क्या मीडिया मीडिया के लोगों का कैमरा हट सकता है क्या? बहुत सारे कैमरे वहां लगे होते हैं। अकेले लोकसभा टीवी के अलावा बहुत सारे कैमरे आप सबके होते हैं जो किसी भी पल पल की चीज़ों को अपने कैमरे में कैद कर लेते हैं। तो राहुल गांधी जी का ये बयान बचकाना है कि उनकी तरफ से कैमरा हटा दिया गया। वैसे ही जैसे उन्होंने कहा कि साहब हमारी वॉइस बंद कर दी जाती है, आवाज़ बंद कर दी जाती है। कितना स्पष्ट हमारे लोकसभा अध्यक्ष जी ने बात कही है कि आसन के पास किसी भी प्रकार का कोई स्विच नहीं होता जिससे वो किसी की वॉइस कम ज्यादा अथवा रोक सकते हैं, ऐसा कोई प्राविधान नहीं। और उस आसन पर Congress के लोग भी बैठते हैं, सपा के लोग भी बैठते हैं, भाजपा के लोग भी बैठते हैं। तो अगर आसन पे कोई इस प्रकार का स्विच होता तो सबको पता होता कि यहाँ से कंट्रोल होता।
अच्छा, प्रियंका प्रियंका गांधी ने जब बाहर निकलकर कहा कि राहुल गांधी हिंदू धर्म का अपमान नहीं कर सकते, उन्होंने BJP और BJP के नेताओं के लिए इस तरीके का वक्तव्य दिया है।
मुझे दुख है बोलते हुए, बात कहते हुए मुझे लज्जा की अनुभूति होती है कि जो हिंदू धर्म के बारे में चाहे प्रियंका गांधी हो, चाहे राहुल गांधी हो, क्या जानते हैं, शिव जी के बारे में वो क्या जानते हैं। यहाँ तक कि मैं तो मानता हूँ कि होली दिवाली के बारे में भी नहीं जानते तो हिंदू धर्म के बारे में क्या जानते हैं, भगवान शिव को क्या जाने वो। तो मैं नहीं समझता कि अगर ये जानते होते, भारतीय संस्कार, संस्कृति और हिंदू सनातन धर्म की परंपराओं को जानते होते तो देश को लज्जित करने वाले भाई बहन के व्यवहार, आचरण जो समाज के सामने आए हैं, ऐसा कभी न होते। प्रियंका गांधी उस पर क्यों नहीं बोलती हैं कि एक भाई किस तरह से व्यवहार अपनी बहन के साथ कर रहा है? क्या ये सनातन धर्म और हिंदू धर्म ये स्वीकार है किसी को? अगर वो सनातन धर्म हिंदू धर्म के बारे में जानती हैं तो उनको पहले इस पर प्रतिक्रिया देनी चाहिए कि एक भाई अपनी बहन के साथ ऐसा व्यवहार नहीं करता है। हमारे सनातन धर्म में बेहद उन दोनों में भाई बहन जैसा प्यार है, मुझे उस पर कुछ नहीं कहना है, लेकिन भरी सभा में एक भाई एक बहन के साथ कैसा व्यवहार करेगा, ये हमारे हिंदू रीत रिवाज और सनातन धर्म में प्रचलित परंपरा है जिसके अनुसार ही कोई आचरण करता है। तो प्रियंका गांधी ने उस पर क्यों नहीं कहा? वो हिंदू धर्म का विरोध नहीं कर सकते राहुल गांधी, तो उनके साथ जो व्यवहार हुआ क्या पूरे देश ने नहीं देखा है? तो क्या ऐसा व्यवहार करना चाहिए उनको?
Akhilesh Yadav कह रहे हैं सरकार नई है, मुद्दे वही पुराने हैं, अग्निवीर योजना में कुछ नहीं हुआ, किसानों के लिए कुछ नहीं हुआ, नौकरी के मुद्दे पर कुछ नहीं हुआ, पेपर लीक मामले पर भी कुछ नहीं हो रहा है। लगातार घेर रहे हैं आप लोगों को और आज भी सदन में वो बोलेंगे, घेरने का प्रयास करेंगे।
मैं नहीं समझता कि Akhilesh Yadav जी अथवा राहुल जी की बातों में अगर दम होता तो देश की जनता तीसरी बार भारतीय जनता पार्टी की सरकार बना करके देशवासियों की सेवा का अवसर ना देती ना। अगर हमारे साथ तो जनमत है, बहुमत है, तो इसके कारण मैं कह सकता हूं कि तुम्हारी बातें सत्य होती तो तुमको समर्थन मिलता। अगर हमारी बातें सत्य तो इसका मतलब हमारी बातें सही हैं, देश की जनता हमारी नीतियों को, हमारी सेवाओं को, हमारे परिश्रम को महसूस कर रही है और समर्थन दे रही है, आशीर्वाद दे रही है। तो ऐसे में उन लोगों का कथन मैं नहीं समझता कि किसी दशा में देशवासियों के लिए उचित होगा।
मंत्री जी, एक आखिरी सवाल है, अवैध धर्मांतरण को लेकर इलाहाबाद हाईकोर्ट ने कहा है कि यूपी में जो एससी एसटी आर्थिक रूप से कमजोर हैं, अगर उनका इसी तरीके से धर्मांतरण कराया जाता रहा तो बहुसंख्यक जो हैं वो अल्पसंख्यक हो जाएंगे।
मैं धन्यवाद देता हूं न्यायालय का, जिन्होंने कम से कम इसको महसूस किया। जब भारतीय जनता पार्टी और राष्ट्रीय स्वयंसेवक संघ के लोग इस पर शिकायत करते थे तो लोग इसको महसूस नहीं करते थे। पहली बार माननीय उच्च न्यायालय तक इसको महसूस किया गया कि धर्मांतरण हमारे देश के लिए हानिकारक है। तो अब तो कम से कम देशवासी इसको महसूस करेंगे जब माननीय उच्च न्यायालय की टिप्पणी सामने आई है। और मैं समझता हूं कि जो ये राहुल गांधी, गांधी परिवार के लोगों के द्वारा जो राजनीति की जा रही है, वो ऐसे ही धर्मांतरण का आ, समर्थन करने वाले लोग हैं, जिसके कारण और प्रवृत्ति बढ़ती जा रही है।
बहुत शुक्रिया बात करने के लिए। UTTAR PRADESH सरकार में मंत्री दिनेश प्रताप सिंह हमारे साथ मौजूद थे। लखनऊ से वीडियो जर्नलिस्ट अरविंद के साथ संदीप खेर, BHARat SAMACHar.